Hello friend, welcome to my channel. आज हम वीडियो पर ये बात करते हैं कि सनस्क्रीन लगाने के सिर्फ फ़ायदे ही नहीं बल्कि कुछ नुकसान भी होते हैं। सनस्क्रीन इसका नाम लेते ही हर कोई इसे लगाने की सलाह देते हैं, क्योंकि सनस्क्रीन नाम से ही जाहिर है सन के लिए बनी एक स्क्रीन। सनस्क्रीन हमारी त्वचा पर एक परत की तरह काम करती है जो तेज़ धूप से सूरज की पैराबैंगनी किरणों से हमारी त्वचा को होने वाले सीधे नुकसान से बचाती है। सनस्क्रीन में त्वचा को सूरज की इन हानिकारक किरणों से बचाने के लिए कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें होती हैं, जैसे कि जिंक ऑक्साइड, टाइटेनियम ऑक्साइड। ये हमारी त्वचा को एजिंग इफ़ेक्ट यानी असमय बुढ़ापे और सनबर्न से बचाती है। लेकिन सनस्क्रीन का प्रभाव सबसे ज़्यादा निर्भर करता है उसमें मौजूद एसपीएफ यानी सन प्रोटेक्टिंग फैक्टर पर। सनस्क्रीन बनाने में कई तरह के केमिकल का इस्तेमाल होता है। इनमें से कुछ केमिकल त्वचा के माध्यम से अंदर टिश्यू तक पहुँच जाते हैं, जैसे टेट्रासाइक्लिन, सल्फाफेनोथियाजिन रसायन जो त्वचा के लिए नुकसानदेह साबित होते हैं। और सनस्क्रीन को बनाने में इस्तेमाल होने वाले रसायन जब त्वचा पर लगते हैं तो उससे खुजली, लाल चकत्ते, त्वचा पर लालपन, सूजन जैसी दिक्कतें पैदा हो सकती है। अगर कोई भी सनस्क्रीन लगाने से किसी भी तरह की एलर्जी महसूस हो तो तुरंत उसका इस्तेमाल बंद कर दें। सनस्क्रीन लगाते वक्त कई बार हमारी आँखों में भी चला जाता है या कभी-कभार जलन भी होती है। आँखों में सनस्क्रीन जाने से दर्द, जलन की समस्या हो सकती है। कुछ सनस्क्रीन में काफ़ी अधिक मात्रा में केमिकल होते हैं, इसलिए अगली बार जब भी सनस्क्रीन लगाते समय आँखों में चला जाए तो उन्हें ठंडे पानी से धो लें। साथ ही अगर त्वचा पहले से ही सेंसिटिव है तब आपके लिए सनस्क्रीन का प्रयोग हानिकारक हो सकता है, क्योंकि सनस्क्रीन में मौजूद केमिकल मुहासों की समस्या को और बढ़ा सकते हैं। और मेरी तो आपको यही सलाह है कि अपने लिए या तो कोई मेडिकेटेड सनस्क्रीन का चयन करें या फिर अपने डॉक्टर की सलाह लें।